नमस्कार साथियों, the dignity के यूट्यूब चैनल में मैं आशुतोष आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में मई महीने में जो फॉर्म अभी चल रहे हैं, जो वैकेंसियां आप ले सकते हैं और अपना सुनहरा भविष्य बना सकते हैं, उसकी चर्चा करेंगे। पांच महत्वपूर्ण भर्तियां हैं जो मई के महीने में अभी जिनका फॉर्म चल रहा है और मैं उम्मीद करता हूं कि उन फॉर्मों को आपने भरा होगा और यदि आपने फॉर्म नहीं भरा है तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए, पांच भर्तियों की अगर बात की जाए तो देखिए हम चर्चा करेंगे पांच बड़ी-बड़ी जो भर्तियां हैं। सबसे पहले जो है बीएसएफ के अंतर्गत आपका आरओ की या कहा जाए तो रेडियो ऑपरेटर और आरएम या रेडियो मैकेनिक। दूसरी आपकी सीआरपीएफ के अंतर्गत है, एसआई की है सब इंस्पेक्टर और एएसआई आपका जो है असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, इन दोनों के अंतर्गत कैटेगरीज वाइज अभी हम चर्चा करेंगे। उसके बाद एसएससी सीएचएसएल है या कहा जाए तो एसएससी का जो हायर सेकेंडरी वाला है भाई, एमटीएस जो है वो तो दसवीं तक के लिए होता है, ये आपका सीएचएसएल जो है ये आपके बारहवीं के लिए होता है और उसके बाद आपका जो है सीजीएल जो कॉलेज आपका है या कहा जाए तो स्नातक वालों के लिए होता है। बार्क या कहा जाए तो भामा भाभा जो आपका अनुसंधान रिसर्च आपका जो है सेंटर जो है उसके संबंधित आपके जो पद है उनकी, और अंतिम में यूपीएससी या कहा जाए तो यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन जो है इसके द्वारा जो सीएपीएफ की भर्ती निकली है, उन सारे इन पांचों विषयों की हम क्या करेंगे, चर्चा करेंगे एक एक करके, बिना आपका ज्यादा समय लिए एक एक करके मैं आपको बताता हूं भर्तियों के बारे में। देखिए, सबसे पहले अगर हम बीएसएफ की बात करें, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की बात करें, तो उसके अंतर्गत दो पद हैं, एक तो रेडियो ऑपरेटर का है और रेडियो मैकेनिक का है। अब जिस भी विद्यार्थी के अंतर्गत देखिए क्या होता है, बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी होते हैं जिनका कोई स्पेसिफिक टारगेट होता है कि भाई मुझे सेना में जाना है, मुझे पुलिस में जाना है। तो यदि आपका ऐसा कोई स्पेसिफिक टारगेट है कि भाई मुझे सेना में ही जाना है, तो ये आपकी वैकेंसी यकीन मानिए आपके लिए ही है। इसमें आपके जो पद हैं वो आरओ और आरएम के हैं। फॉर्म जो है वो 24 अप्रैल से 12 मई तक है, मतलब अभी आपके पास 5 से 6 दिन शेष हैं। आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। आप एक नोटिफिकेशन जो है वो बीएसएफ की वेबसाइट में जाकर ऑथेंटिक रूप से आप देख सकते हैं। आयु सीमा की अगर बात की जाए तो इसमें जो आयु सीमा बताई गई है वो 18 से 25 वर्ष है, जो काफी अच्छी है। फीस जो है बहुत ही सामान्य है, सौ रुपए फीस रखी गई है। और योग्यता की अगर बात की जाए, देखिए यही चार पांच प्रश्न होते हैं कि फॉर्म की डेट कब है, फीस कितनी लगेगी और योग्यता क्या होगी, भाई आप योग्य हैं या नहीं वो आपको जानना है। भाई योग्यता की अगर बात की जाए तो आरओ के लिए आपका जो है लगभग नौ सौ बयासी जो पद है उसमें आपका जो है दो ऑप्शन है, या तो आपके पास टेंथ आपका जो है ट्वेल्थ पास होना चाहिए फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ से सिक्सटी परसेंट से ज्यादा, या तो सिक्सटी या उससे ज्यादा, या फिर आपके पास टेंथ होनी चाहिए आईटीआई से संबंधित, ठीक है। अब आईटीआई में कौन सी ट्रेड होनी चाहिए उसके लिए आप नोटिफिकेशन देख लीजिएगा, क्योंकि पोस्ट वाइज आपकी ट्रेडों के ऑप्शंस आपको दिए गए हैं।
आरएम की अगर बात की जाए तो आरएम में देखिए वही दोनों ऑप्शन है, या तो आपके पास बारहवीं साठ प्रतिशत या उससे ज़्यादा होनी चाहिए फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ में, और या फिर दसवीं प्लस आपके साथ आईटीआई जो है वो डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए। तो ये आपकी योग्यता मांगी गई है किसके लिए? बीएसएफ के लिए। ठीक है, अब इससे आगे बढ़ते हैं दूसरी वैकेंसी की तरफ़। सीआरपीएफ की वैकेंसी एसआई और एएसआई की फॉर्म जो है वो एक मई से स्टार्ट है और 21 मई तक चलेगा, मतलब 20 दिन ही इस फॉर्म को चलना है। तो याद रखिएगा ये बहुत अच्छी पोस्ट है। यदि आप जो है सीआरपीएफ में जाना चाहते हैं तो आप एक बार इस नोटिफिकेशन को देख लीजिएगा। आयु सीमा की अगर बात की जाए तो एसआई के लिए 21 से 30 वर्ष रखी गई है, जबकि एएसआई के लिए 18 से 25 वर्ष रखी गई। ठीक है, अब अगर पद की बात की जाए तो देखिए पद और उसकी योग्यता मैं दोनों एक साथ बता देता हूं। पद जो है वो अलग अलग आपके जो है आपका वर्णन दिया गया है। एसआई आपका आरओ या रेडियो ऑपरेटर जो है उसके लिए आपका स्नातक होना चाहिए फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ से। दूसरा एसआई है आपका क्रिप्टो में, उसमें भी सेम आपकी यही योग्यता मांगी गई है फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ। ठीक है, उसके बाद अगर हम बात करें एसआई एक और है टेक्निकल, उसमें आपका बीटेक की योग्यता मांगी गई है। उसके बाद एक एसआई सिविल है, उसमें आपकी टेन प्लस टू की योग्यता मांगी गई है। एएसआई है जिसमें आपकी टेंथ की योग्यता मांगी गई है। तो फॉर्म कब है? एक मई से इक्कीस मई, पोस्ट दो है एसआई और एएसआई, और आपका आयु सीमा 21 से 30, 18 से 25 है। तो आपकी जो है अलग अलग आपके जैसे एसआई में आपका जो अलग पद है, एसआई क्रिप्टो में अलग पद है, तो आप एक बार इस नोटिफिकेशन को भी देख लेंगे। यदि आप जो है सीआरपीएफ में जाना चाहते हैं तो बहुत अच्छा ऑप्शन हो सकता है। तीसरी बात की जाए एसएससी सीएचएसएल या कहा जाए तो भाई एसएससी जो है ना वो अपने आप में एक प्रकार से रोजगारों का मेला है, क्योंकि एसएससी जो है आपका एमटीएस कराता है, फिर आपका सीएचएसएल कराता है, सीजीएल कराता है, है ना, और वेरियस जो पोस्ट है उनके लिए अलग से आपका एग्जाम कराता है। तो एसएससी सीएचएसएल की अगर बात की जाए तो देखिए 9 मई से 9 जून तक इसका फॉर्म, मतलब दो दिन या आपका जो है तीसरे दिन आपका जो है फॉर्म आने वाला है। ये फॉर्म के अंतर्गत आपकी जो आयु सीमा रहेगी वो 18 से 27 वर्ष रहेगी, पद 5000 से अधिक रहेंगे। अब देखिए एसएससी में हो क्या रहा है कि जो पुरानी एसएससी है उसमें होता क्या कि पहले पद बताए जाते हैं 2000, 3000, 5000, उसके बाद कुछ समय बाद उनको बढ़ा दिया जाता है। तो वही अनुमान हम यहाँ लगा रहे हैं कि जो आपके पद हैं वो 5000 से ऊपर जाएंगे जाएंगे। एग्जाम जो है वो भी एसएससी ने अपने कैलेंडर में जारी किया है कि 2 अगस्त के आसपास होगा, लेकिन आपका जो है हो सकता है ये 2 अगस्त से थोड़ा आपका 10-20 दिन डिले हो, क्योंकि अभी प्रोसेस जो है वो ऑन गोइंग एग्जाम बहुत सारे जा रहे हैं। योग्यता की बात की जाए तो आपको पता है हायर सेकेंडरी की बात है तो योग्यता क्या मांगी जाती है, बारहवीं पास मांगी जाती है। तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है अगर आप केंद्रीय आपका जो है सर्विस में जाना चाहते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट की सर्विस में जाना चाहते हैं तो।
इसके बाद आपका जो है भाभा आपका एटॉमिक रिसर्च सेंटर, अगर आपके पास आईटीआई है और आपको एक ऐसा पद चाहिए जिसमें आपको वेतन के साथ साथ प्राउड या कहा जाए तो आपको एक स्वाभिमान और आपको एक गरिमा महसूस हो, तो उसके लिए आपका जो है आप बाघ का ऑप्शन चुन सकते हैं। इसका फॉर्म 24 अप्रैल से 22 मई तक है, मतलब अभी आप इसे भर सकते हैं। आयु सीमा 19 से 35 वर्ष है, फीस बहुत कम है सौ रुपए, पदों की संख्या लगभग 3000 के आसपास है। और योग्यता की अगर बात की जाए तो देखिए इनमें और भी पद हैं, लेकिन आपका जो है आईटीआई वाले आपके जो पद हैं वो लगभग 3000 हैं। तो यदि आपके पास आईटीआई का डिप्लोमा है तो आप एक बार इस आपके फॉर्म को आप देख लीजिएगा, क्योंकि ये बहुत अच्छा ऑप्शन हो सकता है आईटीआई वालों का। देखिए आईटीआई वाले मोस्टली दो बैकग्राउंड में सबसे ज्यादा जाते हैं, एक तो एएलपी में या कहा जाए तो रेलवे का आपका जो लोको पायलट वैकेंसी उसमें, और दूसरा आप ये ऑप्शन चुन सकते हैं क्योंकि ये बहुत अच्छी आपकी जो है अपॉर्चुनिटी आपके लिए हो सकती है। और अंतिम आपका जो है वो यूपीएससी का सीएपीएफ है। यूपीएससी सीएपीएफ फॉर्म 26 अप्रैल से चल रहा है, अभी कंटिन्यू आपका है। आयु सीमा की बात की जाए तो 20 से 25 वर्ष एज लिमिट बनाई गई है। फीस जो है वो दो सौ रुपए है और आपकी जो योग्यता है वो योग्यता कितनी है, स्नातक या ग्रेजुएट, ठीक है। तो ये पांच बड़े अच्छे वैकेंसीज, पांच बड़ी भर्तियां जो हैं ये आपके लिए हो सकती हैं। एक बार आप इन पांचों के नोटिफिकेशन देख लीजिएगा अपनी योग्यता अनुसार और फॉर्म भर दीजिएगा, क्योंकि लगभग लगभग सभी मई में समाप्त होने वाले हैं। तो फॉर्म भरना आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और चैनल सब्सक्राइब कर दिया गया होगा। धन्यवाद।